तो दोस्तों, यदि आप कोई छोटे मोटे धंधे या फिर किसी व्यवसाय की शुरुआत करना चाहते हो, जैसे कोई दुकान खोलना चाहते हो, किराने की दुकान है, मोबाइल की दुकान है, साइकिल की दुकान है या फिर हार्डवेयर की दुकान वगैरह वगैरह, या फिर आप कोई टैक्सी खरीदना चाहते हो, या फिर आप कोई ऑटो रिक्शा खरीदना चाहते हो, या फिर आप बकरी पालन करना चाहते हो, या फिर आप पशु पालन करना चाहते हो, या फिर कृषि से जुड़े कोई यंत्र आप खरीदना चाहते हो और आपके पास पैसा नहीं और आपको लोन की आवश्यकता है, तो आप राजस्थान सरकार की अनुजा लोन योजना या फिर स्कीम के साथ जुड़ के आसानी से लोन प्राप्त कर सकते हैं। और इस लोन की खास बात यह है कि यहां पर आपको दस हजार रुपए तक की सब्सिडी वो भी मिलती है। तो इस वीडियो में मैं आपको अनुजा लोन योजना के बारे में डिटेल के साथ पूरी जानकारी बताने वाला हूं, यानी इसके लिए आपको कहां से, कैसे और किस प्रकार से आवेदन करना होगा, इस लोन के लिए आपको कौन-कौन से दस्तावेज या डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ने वाली है और ये लोन प्राप्त करने के लिए कौन-कौन व्यक्ति हैं वो पात्र हैं, यानी किन-किन कैंडिडेट को ये लोन है वो मिल सकता है। अगर आपको भी जानना है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों, कई बार अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है कि हम कोई धंधे या व्यवसाय की शुरुआत करना चाहते हैं लेकिन हमारे पास पैसा नहीं होता है और पैसे के लिए हम इधर उधर वो घूमते हैं और कई बार बैंकों के लोन के लिए चक्कर भी लगाते हैं लेकिन फिर भी लोन नहीं मिलता है। रिश्तेदारों के पास भी चक्कर लगाते हैं, वहां से भी आपको पैसा नहीं मिलता है। लेकिन अब आपको इधर उधर भटकने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि राजस्थान सरकार की अनुजा लोन स्कीम के साथ जुड़ के आप आसानी से लोन प्राप्त कर सकते हो। और इस लोन की खास बात यह कि आपको इधर उधर जाने की आवश्यकता नहीं है, मात्र आप घर बैठे अपने मोबाइल से है इस लोन के लिए आवेदन है वो कर सकते हो और आपको ये लोन है वो मिल जाता है। अब मैंने आपको ये बताया कि आवेदन करने से आपको ये लोन मिल जाएगा, लेकिन यहां पर देखिए ये लोन प्राप्त करने के लिए सरकार के कुछ नियम रखे हैं, सरकार ने इसकी कुछ शर्तें हैं, कुछ पात्रताएं, उनको आपको पहले वो जान लेना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले मैं आपकी इसकी शर्तें और पात्रता बता देता हूं कि इसके लिए कौन-कौन व्यक्ति पात्र है या फिर किन-किन व्यक्तियों को ये लोन है वो मिल सकता है। तो दोस्तों, इस लोन के लिए सबसे पहली और सबसे बड़ी पात्रता यह है कि जो कैंडिडेट है वो केवल और केवल राजस्थान का निवासी होना चाहिए। कैंडिडेट की जो उम्र है वो 18 से लेके 60 साल के बीच में होनी चाहिए। कैंडिडेट के पूरे परिवार की जो वार्षिक आय है वो 3 लाख से कम होनी चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए।
इसके अलावा कैंडिडेट पर पहले कोई भी लोन बकाया नहीं होना चाहिए या फिर चालू हालत में कोई लोन है वो नहीं होना चाहिए। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए कुछ कैटेगरी है, उन्हीं कैटेगरी को ये लोन मिलने वाला है। यहाँ पे एससी, एसटी और ओबीसी और इसके साथ साथ बीपीएल। अगर आप डिसेबिलिटी या शारीरिक विकलांगता का दोष है तो आप इसके लिए पात्र हैं। मुख्य तौर पे बात यह कि यहाँ पे मोटे तौर पे यहाँ पे तीन जो कैटेगरी के कैंडिडेट हैं या परिवार है, एससी, एसटी और ओबीसी, इनको ये लोन मिलेगा। जनरल वालों को ये लोन है वो नहीं मिलने वाला। बस इसकी यही पात्रताएं हैं, यही योग्यताएं। अगर ये पात्रताएं आप रखते हो तो आपको ये लोन है वो आसानी से वो मिल जाएगा। अगर यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो भैया यहाँ पे कोई शैक्षणिक योग्यता नहीं रखी गई है। हाँ, यदि आपकी अधिकतम शैक्षणिक योग्यता होगी तो यहाँ पर देखिए आप अदर जो स्कीम है उनका फायदा वो उठा सकते हो। चलिए अब दस्तावेजों की बात करते हैं कि लोन प्राप्त करने के लिए आपको कौन-कौन से दस्तावेजों की आवश्यकता पड़ने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पे पहला दस्तावेज होगा आपका जन आधार कार्ड और आपका आधार कार्ड। इसके अलावा दूसरा सबसे मुख्य दस्तावेज है आपका जाति प्रमाण पत्र। तो यहाँ पे देखिए आपका जो जाति प्रमाण पत्र वो बिल्कुल लेटेस्ट होना चाहिए, पुराना नहीं होना चाहिए। यहाँ पे देखिए एससी और एसटी का जो कास्ट सर्टिफिकेट या जाति प्रमाण पत्र होता है उसकी वैलिडिटी या फिर जो वैधता होती है वो लाइफ टाइम की होती है, जबकि ओबीसी कैटेगरी का जो जाति प्रमाण पत्र होता है उसकी जो वैधता होती है वो तो एक साल या फिर कुछ केस के अंदर तीन साल की होती है। तो ऐसे में ओबीसी वाले कैंडिडेट को मैं कहना चाहूंगा कि आप बिल्कुल अपना एक नया जाति प्रमाण पत्र वो बनवाएगा। और जाति प्रमाण पत्र है पांच सात दिन में है वो बन के तैयार हो जाता है। बस आपको ई मित्र पे जाना है, आवेदन करवाना है और पांच सात दिन में बन के वो तैयार हो जाएगा। इसके अलावा तीसरा सबसे मुख्य दस्तावेज है वो है आपका इनकम सर्टिफिकेट। तो इसके लिए आपको एक इनकम सर्टिफिकेट है वो बनाना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए इनकम सर्टिफिकेट के चार पेज हैं, वो चार पेज वाला इनकम सर्टिफिकेट आपको है बनवाना है, सिंगल पेज वाला आपको नहीं बनवाना है। ये कहां से डाउनलोड करोगे, इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो। हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot RAJ GURU JI dot com. तो यहाँ पे देखिए स्कॉलरशिप या फॉर्मेट का आपको एक लिंक मिलेगा, उस पे जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। और वैसे भी आप मार्केट में जाओगे, शहर बाजार में जाओगे, ई मित्र वालों के पास जाओगे तो वहां पर भी ये आसानी से आपको वो मिल जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो इनकम सर्टिफिकेट है इस पर आपको वो नोटरी करवानी पड़ेगी कोर्ट के माध्यम से। ठीक है, चलिए इसके अलावा यहाँ पे देखिए एक आपका शपथ पत्र आपको तैयार करवाना पड़ेगा। शपथ पत्र लोन लेने के लिए ये पचास रुपए के बॉन्ड पे आपको करवाना पड़ेगा कि मैं ये लोन, ये धंधा है, मैं इसकी शुरुआत है वो करने जा रहा हूं और ये लोन है मैं समय रहते हैं विभाग को है वापस वो लौटा दूंगा। इस प्रकार का एक शपथ पत्र आपको तैयार करवाना। इसके अलावा यहाँ पे एक मुख्य दस्तावेज है आपकी लागत का कोटेशन। लागत कोटेशन से मतलब ये है कि देखिए जो भी आप धंधे की शुरुआत करने जा रहे हैं, जैसे आप कोई दुकान करने जा रहे हैं, उस पर कितना खर्चा है वो लगने वाला, तो वो कोटेशन है आपको लेना है। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि आपको टैक्सी खरीदने जा रहे हैं तो एजेंसी वाले हैं आपको कोटेशन है वो दे देंगे। इसके अलावा यहाँ पे एक आपको बिल भी लेना पड़ेगा। जो भी वस्तु आप खरीदते हो या जो भी धंधे की आप शुरुआत करते हो उसके बिल की आपको आवश्यकता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप बकरी पालन करने जा रहे हो तो भैया बकरी का भी बिल होता है। अब आप ये कह सकते हो कि यार सारे हम किसान परिवार से हैं, जब अपने घर से कोई पशु हम बेचते तो कहाँ का बिल हमारे पास होता है? नहीं, वो बिल की बात मैं नहीं कर रहा हूं। मान लेते हैं कि आपने बकरी है वो खरीद के लेके आए किसी दूसरे हमारे साथी से, ठीक है, तो वहां के अपने गांव का जो सरपंच है उससे आपको प्रमाणित करवाना पड़ेगा। यदि आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो सरपंच से हैं या फिर ग्राम सेवक से या फिर कोई भी एक गजेटेड अधिकारी उससे आपको प्रमाणित करवाना पड़ेगा। यदि आप शहरी निकाय से हैं तो यहाँ पे देखिए आपका जो पार्षद वगैरह वगैरह उनसे आपको करवाना पड़ेगा, ठीक है, कि ये जो कैंडिडेट है इस कैंडिडेट से इतनी बकरियां इस इस रेट पे वो खरीद के वो लेके आया है, मैं इसको प्रमाणित करता हूं। तो इस प्रकार का एक प्रमाण पत्र आपको लेना पड़ेगा, वो प्रमाण पत्र ही है वो बिल होता है, ठीक है। चलिए इसके अलावा यहाँ पे देखिए यदि आपकी लोन की जो राशि है दो लाख तक की होती है, ठीक है ना, एक लाख से दो लाख के बीच में यहाँ पे रहती है, तो आपको यहाँ पे एक गारंटी व्यक्ति है वो देना पड़ेगा, ठीक है। और ये जो गारंटी का मतलब है गवाह आपको वो देना पड़ेगा। और ये जो गवाह है कोई भी एक सरकारी कर्मचारी हो सकता है जो भी आपका जानकार है। वो इसलिए बनाया जा रहा है कि अगर मैं इसको नहीं लौटा पाऊंगा तो भैया जिसकी मैंने गारंटी दी है वो अपने आप है वो लौटा देगा, ठीक है। तो वो जो गारंटी देने वाला व्यक्ति है उसका भी एक शपथ पत्र है वो लगेगा और उसका एक जो आधार कार्ड है, कोई भी एक पहचान पत्र है उसके साथ वो लगने वाला है। और इसके अलावा यहाँ पे देखिए आपकी जो राशि दो लाख से अधिक है तो यहाँ पे आपको दो व्यक्तियों की गारंटी वो देनी पड़ेगी। ये तो है दो लाख से कम की एक व्यक्ति की, इससे ज्यादा है तो आपको दो व्यक्तियों की है यहाँ पे गारंटी वो देनी पड़ेगी, ठीक है। बस यही दस्तावेज है, इन दस्तावेज को आपको समय रहते हुए वो तैयार करना है, ठीक है। बाकी कोई भी दस्तावेजों की आपको यहाँ पे आवश्यकता वो नहीं पड़ने वाली। अब यहाँ पे देखिए मैंने जो इनकम सर्टिफिकेट आपको बताया, इस इनकम सर्टिफिकेट का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। देखिए मैंने जो वार्षिक आय बताई थी कि जो अधिकतम है वो तीन लाख से वो ज्यादा नहीं होनी चाहिए, कम कितनी भी हो सकती है। लेकिन यहाँ पे जो एसटी के जो कैटेगरी है, जो बीपीएल परिवार की श्रेणी में आते हैं, उनकी जो वार्षिक आय है वो चौवन हजार के लगभग होनी चाहिए, चौवन हजार से वो ज्यादा नहीं होनी चाहिए। लेकिन इनकम सर्टिफिकेट को लेके खास जानकारी मैं आपको यहाँ पे देता हूं। देखिए अब तक जिन्होंने अनुजा लोन स्कीम के लिए आवेदन किया तो हर लगभग लगभग व्यक्तियों के यहाँ पे फॉर्म है वो रिजेक्ट हो रहे हैं। और रिजेक्ट होने का सबसे बड़ा कारण है उनका इनकम सर्टिफिकेट, कि यहाँ पे उनकी जो इनकम है वो सही नहीं पाई जा रही। तो यदि आप भी इस लोन के लिए आवेदन करने जा रहे हो तो सबसे पहले आपको अपनी इनकम को गौर करके देखना है। और गौर करके आपको कहां देखना है, आपका जो जन आधार कार्ड है उस जन आधार कार्ड में आपको चेक करवाना है कि जन आधार कार्ड में आपके पूरे परिवार की इनकम है वो कितनी अपडेट है।
देखिए यहाँ पे अपने परिवार की जो मुखिया होती है अपने जन आधार में वो महिला होती है और महिला अक्सर गृहिणी होती है, तो गृहिणी की कोई इनकम नहीं होती तो वहां पर जन आधार में अपन जीरो जीरो दिखा देते हैं। परिवार का दूसरा व्यक्ति जो कमाने वाला होता है उसकी इनकम अपन पांच हजार, दस हजार, बीस हजार, लाख वगैरह वगैरह वो दिखा देते हैं। तो ऐसा अपन मान लेते हैं कि अपने जन आधार कार्ड के अंदर अपने पूरे परिवार की जो वार्षिक आय हमने यहाँ पे बीस हजार रुपये दिखा रखी है, लेकिन हम यहाँ पे जो इनकम सर्टिफिकेट बना के लेके आ रहे हैं उसमें हमने हमारे पूरे परिवार की जो वार्षिक आय है वो अस्सी हजार है वो दिखा रखी है। तो ऐसे में आपका जन आधार कार्ड की जो इनकम है और आपके इनकम सर्टिफिकेट की जो इनकम है वो तो भैया मैच ही नहीं हुई, मिसमैच हो गई। तो देखिए यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट होने का अक्सर जो कारण रहता है वो ये रहता है। तो मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा, जब भी आप इनकम सर्टिफिकेट बनाओ ना तो आपके जन आधार कार्ड के अंदर एक बार आपकी इनकम है वो चेक करवा लीजिएगा कि उसमें आपने कितने फिल किए, उसी के अनुसार है आपको अपना इनकम सर्टिफिकेट तैयार करवाना है। बस इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना। चलिए अब aavedan process की बात करते हैं कि आपको ये आवेदन कहां से भरना है। तो देखिए दोस्तों, इस लोन के लिए आपको केवल और केवल ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भरना है और आवेदन फॉर्म के लिए कहीं दूसरी जगह आपको जाने की आवश्यकता नहीं। यदि आपके घर में कंप्यूटर है, मोबाइल है या फिर पीसी है या लैपटॉप है तो घर बैठे आप बिल्कुल फ्री में आवेदन कर सकते हो, क्योंकि आवेदन की यहाँ पे कोई भी शुल्क नहीं। फिर भी आपको नहीं पता है कि हमें आवेदन नहीं भरना आता है, कौन ये माथाफोड़ी करेगा, तो किसी कंप्यूटर सेंटर या ई मित्र वाले की आप मदद वो ले सकते हैं। लेकिन अधिकतर जो ई मित्र वाले हैं उनको भी इस बारे में जानकारी नहीं, लेकिन फिर भी आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। मैंने दूसरे वीडियो के अंदर इसकी पूरी प्रोसेस आपको समझा रखी है कि कैसे आपको आवेदन करना है, कहां से करना है, आवेदन भरते समय आपको किन किन बातों को ध्यान में रखना, वगैरह वगैरह टोटल जानकारी दे रखी है। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। हमारा दूसरा चैनल का नाम है ज्ञान कामना, उस चैनल पे हमने अपलोड कर रखा है, लेकिन वीडियो का लिंक आपको यहाँ ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। ये वीडियो देखने के बाद है आराम से वो वीडियो देख लीजिएगा और घर बैठे बैठे आवेदन वो कर दीजिएगा। ठीक है, आवेदन के समय आपको कुछ दस्तावेज अपलोड करने पड़ेंगे, जैसे आपका जाति प्रमाण पत्र है, आपका एजुकेशन कोई भी सर्टिफिकेट है, आपका जन आधार या आधार कार्ड है, इनकम सर्टिफिकेट है वगैरह वगैरह, ये document है आपको अपलोड करने पड़ेंगे। तो इन सबको आपको पीडीएफ में पहले तैयार करना है, फिर आप आवेदन आराम से कर सकते हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं आवेदन की। तो भैया देखिए, वैसे इसकी कोई आवेदन की अंतिम तिथि तो नहीं होती है, क्योंकि बार बार है यहाँ पे सरकार के द्वारा ये स्कीम है वो ओपन की जाती है, कुछ समय के लिए बंद कर दी जाती है, फिर वापस पोर्टल है वो अनलॉक किया जाता है। तो लास्ट डेट के बारे में मैं आपको यहाँ पे कोई भी क्लियर जानकारी है वो नहीं दे सकता। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखिए, चलते चलते इस योजना के बारे में एक और खास जानकारी आपको यहाँ पे बता देता हूं। देखिए, क्योंकि कुछ लोगों का यह भी सवाल हो सकता है कि इस योजना के तहत हमें कितनी लोन की राशि मिलने वाली।
तो भैया यहाँ पे देखिए ये डिपेंड करता है आपके धंधे पे, आपके व्यवसाय पे। आपका व्यवसाय जैसा होगा उस पर जितनी लागत लगने वाली है उसके हिसाब से आपको यहाँ पे लोन मिलने वाला है। और जितनी आप लागत यहाँ पे भरोगे ना भाई, जितने की आपको आवश्यकता है उसका 90% लोन मिलने के यहाँ पे पूरा पूरा यहाँ पे चांस रहता है। अब ये पक्की गारंटी नहीं है कि मैं आपको ये बोल दूं कि आपको 1 लाख मिलेगा, 3 लाख मिलेगा, ये डिपेंड करता है आपके धंधे पे और आपके बैकग्राउंड पे कि भाई ऐसा तो नहीं है, क्योंकि जब आप आवेदन करोगे ना तो टीम है वो जांच करने भी आ सकती है, तो वो देखेगी भैया कल को ये पैसा लौटाएगा या फिर वैसे डकार जाएगा। इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना है, तो ये डिपेंड उस पर करता है। अगर ब्याज की राशि की बात करें तो देखिए यहाँ पे अलग-अलग जो कैटेगरी है, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, तो इनके लिए ब्याज की जो राशि वो भी अलग-अलग है। तो मैं यहाँ पे कॉमनली आपको बता देता हूं कि देखिए अधिकतम आपको यहाँ पे 5% ब्याज की राशि वो देनी पड़ेगी, इससे ज्यादा नहीं लगेगी। और शुरुआत के 6 महीने में आपको कोई भी ना तो ब्याज देना है, ना ही आपको कोई किस्त वो चुकानी, यानी 6 महीने आप खुल के है इन पैसों का आराम से वो आप मजा है वो ले सकते हो। लेकिन 6 महीने के बाद है आपको यहाँ पे किस्त है वो चुकानी पड़ेगी। अब दोस्तों मैंने देखिए वीडियो के शुरुआत में आपको बताया कि यहाँ पे देखिए आपको दस हजार रुपए की सब्सिडी भी मिलती है। अब ये सब्सिडी कैसे मिलती है, तो देखिए यहाँ पे एक फॉर एग्जांपल आपको है 5% के हिसाब से आपको ये ब्याज मिला। अगर आप समय रहते हैं नियमानुसार है हर महीने इसकी किस्त अगर ये आप जमा करवाते हो तो यहाँ पे देखिए आपको है 2% की है वो और छूट मिलने वाली है। पहली 1% की छूट है वो तो देखिए जब आप आधी राशि जमा करवा दोगे तो आपको मिलेगी। उसके बाद अगली 1% की राशि है जब आप पूरा जो ब्याज है और मूल राशि आप जमा करवा दोगे समय रहते हुए तो आपको 2% अतिरिक्त और छूट है वो मिलने वाली है। अब यहां पे देखिए सरकार का ये मानना है कि यदि आप नियमानुसार काम करते हैं तो हम भी आपका सहयोग करेंगे। हमने आपको लोन दिया है तो हम भी ये चाहते हैं कि समय पे आप अपना लोन चुकाओ। अगर आप समय अनुसार लोन चुकाते हो तो यहां पे देखिए आपको 2% की अतिरिक्त छूट मिल रही है। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि आपने 4 रुपए के हिसाब से वो ब्याज लिया, ठीक है ना, सरकार ने अप्रूवल दिया 4 के हिसाब से, तो यहाँ पे अगर समय अनुसार आप जमा करवाते हो तो यहाँ पे 2% की छूट मिल गई, तो 4 की बजाय आपको यहाँ पे 2% के हिसाब से ब्याज लगने वाला है। तो वीडियो के शुरुआत में मैंने जो दस हजार रुपए की अतिरिक्त सब्सिडी बताई ना, वो इसी 2% के अंदर शामिल है। तो यहाँ पे कुछ साथी हैं प्रतिशत के हिसाब से समझते हैं और कुछ यहाँ पे पैसे के हिसाब से समझते हैं, तो दोनों तरीके से मैंने आपको यहाँ पे वो समझा दिया है। तो इस बात को आपको खास तौर पे ध्यान रखना। यदि आपको वाकई में लोन की आवश्यकता है तो आप आसानी से ये लोन ले सकते हैं, क्योंकि देखिए अदर प्राइवेट से बैंक से अपन लोन लेते हैं तो हमें एक तो काफी ब्याज की राशि उनको देनी पड़ती है, और कई बार ऐसा भी होता है कि हम समय पे नहीं चुका पाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा फाइन वो लगा देते हैं और कुछ फाइल का चार्ज लगा देते हैं, बताते कितने प्रतिशत हैं और वापस जमा कराते हैं पता नहीं कितने प्रतिशत हैं। तो ऐसे में तो मैं आपको ये राय देना चाहूँगा, यदि आपको छोटा मोटा धंधा करने जा रहे हो, कम पैसे की यदि आपको आवश्यकता है, तो आप अनुजा लोन स्कीम के साथ जुड़ के आसानी से लोन है वो प्राप्त कर सकते हो। आशा रखता हूं कि शायद आप इस योजना के बारे में अच्छी तरह से वो समझ गए होंगे। और इसके अलावा भी यदि आपके कोई सवाल है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। और भैया वो वीडियो देख लीजिएगा कि ऑनलाइन आवेदन कैसे किया जाता है। और ये जानकारी है अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा, तो शायद हो सकता है किसी बेसहारे को लोन की आवश्यकता है, कोई धंधे की शुरुआत करना चाहता है और उसके पास ये जानकारी नहीं है, तो शायद ये जानकारी उन तक पहुंच जाए, उनकी भी मदद हो जाए। देखिए मैंने मेरा एक छोटा सा प्रयास कर दिया, अब आपकी भी जिम्मेदारी बनती है एक भारतीय नागरिक होने के नाते है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ वो शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।